तो हमारे लिए कोई अपमान नहीं है, हमारे इस अपमान में ही सम्मान मिलता है हम लोगों को।
आना है।
हाँ, बहन जी को 5वीं बार सीएम बनाना है।
हम लोगों के अंदर बीएसपी है।
जयप्रकाश सिंह किसी परिचय के मोहताज नहीं है, बीएसपी के पूर्व राष्ट्रीय उपाध्यक्ष। पार्टी से कुछ अनबन हुई, उसके बाद पार्टी का साथ छूट गया, लेकिन आंदोलन का साथ नहीं छूटा है। जयप्रकाश जी ने मेरी राष्ट्रीय उपाध्यक्ष से तब भी बात हुई थी जब ये बनाए गए थे, लखनऊ में भी बातचीत हुई थी, दिल्ली में भी बातचीत हुई। उन्होंने कहा था कि मैंने जीवन बसपा, बसपा मतलब मूवमेंट और मूवमेंट मतलब बहुजन समाज के नाम किया है। और आप कल्पना नहीं कर सकते हैं, मैं दावे के साथ कह सकता हूं, जिस देश में पंचायत सचिव के पद के लिए, छोटे छोटे पद के लिए लोग संघर्ष करते हैं, पार्टी अदला बदली करते हैं, जयप्रकाश जी की तारीफ कीजिए, बंद करवाइए ना भाई, जयप्रकाश जी की तारीफ कीजिए कि पार्टी से रिश्ता टूटने के बाद, खटास होने के बाद, एफआईआर झेलने के बाद भी लगातार पार्टी को मजबूत कर रहे हैं। इसे कहते हैं बहुजन आंदोलन, और तभी आंदोलन मजबूत होता है। जयप्रकाश जी ने एक लक्ष्य तय किया। ये बस देख रहे हैं, बेनेटी बस है, कांसीराम विचार यात्रा, यूपी में 403 विधानसभा क्षेत्र है, उसमें दौरा करने जा रहे हैं। कब से दौरा शुरू हो रहा
सर, ये परसों से शुरू हो रहा है, मान्य हाँ 14 अप्रैल से शुरू हो रहा है, मान्य बहन जी के पैतृक गांव बादलपुर से।
है? 14 अप्रैल से। हाँ, ये कब आइडिया आया कि आपको चलते रही चलते, हाँ, ये कब आइडिया आया कि ये यात्रा निकालनी है?
ये आज से 3-4 महीने पहले हमारे दिमाग में ये बात आई।
हाँ
पहले हम लोग छोटी बस निकाल रहे थे, मतलब एक टेम्पू टाइप का, लेकिन बाद में फिर पता चला कि वो चीज़ टक्कर नहीं दे पाएगी विरोधियों को, तो फिर हम लोगों ने ये वैनिटी बस बनाई है।
हाँ, आशीष बस दिखाइए जरा। हाँ हाँ,
इसी के अंदर हमारा 1 BHK भी अंदर इसके अंदर है। अब बाहर ऊपर ये मंच है बहुत अच्छा
तो देखिए, झलकारी बाई, लक्ष्मी बाई, सुभाष चंद्र बोस, चंद्रशेखर आजाद, असफुल्ला खां, सर्वजन से सम्मान में बीएसपी मैदान में भगत सिंह और डॉक्टर अंबेडकर की तस्वीर है। ये 403 विधानसभा में जाएंगे आप।
जी। 403 विधानसभा में जाएंगे हम लोग, पूरे उत्तर प्रदेश के, संपूर्ण उत्तर प्रदेश की सभी विधानसभा में जाएंगे हम लोग।
हाँ हाँ, party मदद करे ना करे, आपका जीवन आंदोलन के नाम है।
और BS बिल्कुल बिल्कुल आंदोलन के नाम है।
हाँ,
पार्टी हमारी एक मूवमेंट है और मूवमेंट के खातिर हम अपना पूरा जीवन लगाने के लिए तैयार हैं।
तो इतनी ताकत कहाँ से लाते हो, इतना अपमान कैसे सहते हो? आप पर तो दर्ज भी केस करा दिया गया था, उसके बाद भी समाज के साथ रहेंगे।
लेकिन ये मूवमेंट, जो लोग मूवमेंट को समझ जाते हैं उनके लिए अपमान कोई चीज़ नहीं होती है। तो हमारे लिए कोई अपमान नहीं है, हमारे इस अपमान में ही सम्मान मिलता है हम लोगों को, पूरी टीम को।
जनता का समर्थन मिलता रहता है, चूंकि आप लगातार दौरे पर रहते हैं जयप्रकाश जी, लोगों का कैसा रिस्पॉन्स रहता है?
लोग बिल्कुल तैयार हैं। अब की बार हजार हजार 500-500 मोटरसाइकिल इस यात्रा को रिसीव करेंगी प्रत्येक विधानसभा में।
ये देखिए, ये विधानसभा उत्तर प्रदेश की तस्वीरें हैं और ये तमाम बहुजन आंदोलनकारी तथागत बुद्ध, डॉक्टर अंबेडकर, साहू जी महाराज, फूले, संत गाडगे, और ये तमाम बहुत लोगों का मैं नाम नहीं भी जानता हूँ, ये तमाम लोग पेरियार साहब हैं, मतादीन भंगी हैं, और सर छोटू राम हैं, पेरियार ललई सिंह यादव हैं। तो ये तमाम है। सोचिए, बहुजन समाज को ऐसे लोग की ज़रूरत है, ऐसे आंदोलनकारियों की। बस बंद करवा दीजिए ना भैया, आवाज़ आ रही है। तो ये तस्वीरें दिखा रहा हूँ मैं आपको कि जयप्रकाश जी हैं, पूर्व राष्ट्रीय उपाध्यक्ष बीएसपी के, पार्टी से नाता टूटने के बाद भी पिछले कितने साल हो गए सब घटना।
लगभग 3 साल हो गए हमको,
तो देखिए, पार्टी से अनबन होने के बाद, नाता टूटने के बाद भी लगातार पार्टी के लिए समर्पित होना, समाज के लिए समर्पित होना हौसले की बात है। ऐसे दौर में बहुजन समाज की एक सबसे बड़ी समस्या होती है कि हम लोग आपस में बहुत एकजुट नहीं हो पाते हैं, टूटते रहते हैं, लड़ते झगड़ते रहते हैं। जयप्रकाश जी ने जो रास्ता चुना है वो रास्ता कठिन तो है। बहुत लोग सोचते थे कि आप पार्टी से निष्कासित हो गए, आपका समर्पण घट जाएगा, नाराज़गी आ जाएगी, लेकिन कभी 3 साल लगभग हो गया, मन में कभी खटास आया, कभी सोचे कि कुछ ऐसा मतलब रिएक्शन आया?
बिल्कुल 3 साल हो गए पूरे लगभग। कोई खटास नहीं आया और बहुत सम्मान मिल रहा है, पूरे देश पूरे विदेश के लोग सब जगह से हमको सम्मान मिल रहा है।
अच्छा, तो ये इस बार लक्ष्य क्या है? ये इधर आइए, इधर आइए जयप्रकाश जी, इधर की ये विधानसभा है, बहन जी को विधानसभा पहुंचाना है।
हाँ, बहन जी को 5वीं बार सीएम बनाना है। हमारा उद्देश्य है 5वीं बार बसपा सरकार, उसका माध्यम है कांशीराम विचार यात्रा।
तो देखिए, ये इनके मजबूत साथी लोग हैं। क्या नाम है सर आपका?
मेरा नाम अमित पंत बौद्ध है।
तो लोग तो पार्टी में बड़े पद पर होते हैं तो साथ होते हैं, जब निष्कासित हो गए तब भी आप लोग साथ बने हुए हैं इनके।
ये एक मूवमेंट है और मूवमेंट क्या होता है?
हाँ,
पीपल इन बीएसपी, जो लोग बीएसपी के अंदर रहकर काम कर रहे हैं, हम उनके अलावा ऐसे लोग हैं जिनके अंदर बीएसपी है। हम लोगों के अंदर बीएसपी है। बेशक हम पार्टी के अंदर नहीं है, हम इस मूवमेंट के अंदर काम करते रहेंगे जब तक हमारे अंदर दम है, जब तक हमारे अंदर सांस है।
आपका क्या नाम हुआ सर?
भारत गौतम नाम है मेरा।
तो आप कब से आंदोलन से जुड़े हुए हैं?
मैं 2003 से पार्टी और इस मूवमेंट से जुड़ कर के काम कर रहा हूँ और मिशन काशीराम में हम लोग 2017 से हम सब लोग साथ।
आप भी पार्टी में अभी नहीं हैं?
मैं भी पार्टी में नहीं हूँ।
हैं, आपका क्या नाम है?
मेरा नाम रजत कुमार है।
अच्छा, आप भी जयप्रकाश जी के साथ जुड़े हुए हैं।
नहीं, मैं जी बिल्कुल, तन मन और धन हम हर तरीके से जयप्रकाश जी के साथ हैं।
आपका क्या नाम है साहब?
डॉक्टर कृष्ण गोपाल,
अच्छा, डॉक्टर मतलब पीएचडी वाले डॉक्टर हैं, एमबीबीएस डॉक्टर हैं, PhD हैं, आप भी जयप्रकाश जी के साथ जुड़े हुए हैं।
PhD। जी बिल्कुल।
तो ये 5 मजबूत कंधे हैं जो जयप्रकाश जी, मैं फिर कह रहा हूँ, अगर बहुजन समाज, ये भी साहब हैं, आप क्यों भाग रहे थे? क्या नाम है आपका, क्या करते हैं आप?
नहीं सर, नरेंद्र सिद्धार्थ। मैं प्रॉपर्टी का मेरा बिजनेस है।
अच्छा, तो ये भी इनके साथ जुड़े हुए हैं आप?
बिल्कुल बिल्कुल, साहब के साथ जुड़े हुए हैं।
हाँ, तो एकदम साथ नहीं छोड़ेंगे।
जी। बिल्कुल नहीं छोड़ेंगे सर।
देखिए, कोई समाज ऐसे बनता है, बाबा साहब कहते थे, मान्यवर साहब कहते थे कि जिस समाज की सामाजिक जड़ें मजबूत होती है वो समाज सत्ता में पहुंचता है। सिर्फ किसी पार्टी में एमएलए एमपी बनने के लिए तो लोग आते जाते रहते हैं, लेकिन मैं फिर कह रहा हूँ, अगर इस देश में बहुजन समाज में जयप्रकाश जी जैसे लोग हुए जो अपमान सहते हुए, हम लोग किस चीज़ की लड़ाई लड़ रहे हैं? सम्मान की।
अपमान सहते हुए जिस तरह से पार्टी को और समाज को ये पे बैक टू सोसाइटी कर रहे हैं, मैं फिर कह रहा हूँ, अगर दर्जन भर लोग भी इस तरह के हो गए बहुजन समाज में तो इस समाज की दिशा और दशा दोनों बदलेगी और नेता भी बदलेंगे। आप सोचिए कि एक अपमान का घूंट पीते हुए जब लोभ लालच से ऊपर उठकर लगातार वो बीएसपी को मजबूत करें, आज तक कोई बयान कोई स्टेटमेंट नहीं है बीएसपी के खिलाफ। काश बहुजन समाज में ये ताकत आती और इस तरह की एकजुटता आती, समर्पण होता, तो बहुजन समाज आज सत्ता के देहरी पर खड़ा होता। शुक्रिया जयप्रकाश जी कि आपने ये इनिशिएटिव लिया और NATIONAL DASTAK की पूरी टीम की तरफ से आपको इस यात्रा के लिए बधाई। और NATIONAL DASTAK की पूरी कोशिश रहेगी कि जहां जहां आपसे मुलाकात हो हम इस पर बात करते रहे, SOCIAL MEDIA पर खुद को अपडेट भी रखिए।
ठीक, Thank you sir, जय भीम।
बहुत बहुत शुक्रिया।
आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया।
आपका सबका धन्यवाद, पूरे सब साथियों का।
कैमरा के साथ शंभू कुमार सिंह, NATIONAL Dastak. NATIONAL Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो NATIONAL DASTAK को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। NATIONAL DASTAK को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।